नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, क्वेश्चन नंबर फाइव, जो किसका हो जाता है, वह हो जाता है अपने BA part one second semester वालों के लिए हिस्ट्री का लेक्चर नंबर हो जाएगा अपना फाइव, और फाइव ही क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाला है। एक बात आपसे मैं कहना चाहता हूं, अगर आप भाई जिस प्रकार से मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूं, अगर आपको इसी प्रकार से क्वेश्चन लिखना है तो आपको हमारा नोट्स लेना पड़ेगा, ठीक है। हमारा नोट्स आपको डाउनलोड करना पड़ेगा जो आपको मिलेगा W W W Paper Hacker dot in, क्योंकि मैं यहां पर आपको समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मैं यहां पर आपको पढ़ा रहा हूं और आप नोट्स कोई और लोगे तो आपको समझ में नहीं आने वाला है फिर, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको हमारा नोट्स लेना पड़ेगा जो आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो W W W Paper Hacker dot in से। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन की ओर। जो आज का क्वेश्चन होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इससे पहले हमने क्या देखा, गुलाम वंश देख लिया। गुलाम वंश के प्रथम शासक कौन थे, कुतुबुद्दीन ऐबक थे। अंतिम शासक कौन था, कुकेक बाद था, है ना, बिल्कुल। और उसके बाद करते हैं गुलाम वंश के बाद कौन सा वंश आता है, वह आता है खिलजी वंश। कौन सा आता है भाई, खिलजी वंश आता है। और खिलजी वंश का जो प्रथम शासक हो जाता है वो होता है जलालुद्दीन खिलजी। हमने जलालुद्दीन खिलजी के बारे में देख लिया। अब हम देखेंगे खिलजी वंश का जो सबसे प्रसिद्ध राजा कह सकते हैं, जो सबसे प्रसिद्ध राजा जो था, जिसने दिल्ली का, जो कौन बना था, दिल्ली का सुल्तान बना था, या फिर कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो वह कौन था, दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान, वो हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी के बारे में आज हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन की ओर। जो आपको यहां पर मैंने कुछ बेसिक बताया है ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। तो ये आज हम देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए, जो अपना फाइव हो जाता है, जो अपना खिलजी वंश का प्रथम प्रसिद्ध शासक हो जाता है, वह हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति पर टिप्पणी कीजिएगा, या अथवा क्वेश्चन में इस प्रकार से देखने को मिल सकता है, या क्वेश्चन यही क्वेश्चन इस प्रकार से भी आपको देखने को मिल सकता है एग्जाम में कि अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति का क्या महत्व था, या क्वेश्चन इस प्रकार से मिल सकता है कि अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति बताइए। मतलब यहां पर सब प्रकार से एक ही क्वेश्चन पूछ रखा है और एक ही क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन खिलजी के समय जो मंगोलों की नीति थी, जो मंगोलों ने भारत पर अनेक बार आक्रमण किया था, किसके, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में, मगर अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत ही साहस और डटकर मुकाबला किया था और मंगोलों को भारत से बाहर खदेड़ दिया था, ठीक है। तो वही यहां पर हम देखने वाले हैं अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति के बारे में। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन हमने देख ही लिया है ना, अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति। तो सबसे पहले हमारी हेडिंग क्या पड़ेगी, एक ही हेडिंग पड़ती है भाई, उत्तर, है ना, तो उत्तर हमने डाल दी। तो देखते हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों ने भारत पर बार बार आक्रमण किए। कितने? बार बार आक्रमण किए। कई वर्षों तक वो साम्राज्य के लिए सबसे बड़ा खतरा बने रहे, क्योंकि मंगोल जो थे वो बहुत विशाल सेना में थे, है ना, बहुत ही विशाल सेना में आक्रमण करते थे, इसलिए बार बार भारत पर क्या किया? आक्रमण किया और कई वर्षों तक वो साम्राज्य के लिए सबसे बड़ा खतरा बने रहे। परंतु अलाउद्दीन खिलजी शासक ने उन्हें बुरी तरह परास्त किया और साम्राज्य को सुरक्षित रखा। देखा है ना जो मैंने बताया, वही तो लिख रखा है बस कि बुरी तरह क्या किया था, परास्त किया था तथा साम्राज्य को सुरक्षित रखा था। मंगोलों को पराजय करने में सुल्तान के अतिरिक्त, अब अलाउद्दीन खिलजी तो था ही था, मगर जो तीन नाम दे रखे हैं वो आपको बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। पहला हो जाता है कौन? उलग खां। कौन? उलग खां। बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों के नाम। उलग खां आपको याद करना है, जफर खां आपको जफर खां याद करना है और गाजी तुगलक आपको याद करना है। तीन नाम याद करना है बस इसमें, उसके बाद आगे जो याद करने होंगे वो तो हो ही जाएंगे। ठीक है, तो बात करते हैं सुल्तान के अतिरिक्त जो मंगोलों ने आक्रमण किया था उसमें किस किसने भूमिका निभाई थी। तो एक हो जाते हैं उलग खां, एक हो जाते हैं जफर खां और एक हो जाते हैं गाजी तुगलक आदि उसके सेनापतियों ने भी महत्वपूर्ण भाग लिया था। मगर आदि सेनापति तो हैं, मगर जो तीन सेनापति दे रखे हैं ना, इनके नाम मैं कह रहा हूं याद करना ही करना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है जो आगे आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो बढ़ते हैं भाई आगे की ओर। तो पहला हो जाता है कौन? कादर का आक्रमण। कादर खान मत समझिएगा इसके लिए, ठीक है। तो कादर का आक्रमण हो जाता है पहला। पहले मंगोल जो आया था वो कौन आया था? कादर आया था। कादर ने आक्रमण किया था किसके शासनकाल में? अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल में। तो बात करते हैं कादर जो हो जाता है मंगोल, इसने आक्रमण कब किया था? बारह सौ सत्तानवे में इसमें आक्रमण किया था। अगर आपको डेट याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद रहती है तब भी मैं आपको याद कराने की कोशिश करूंगा। तो बात करते हैं आपको याद कैसे करने हैं। देखो आठ नौ तीन छह, बस इस प्रकार से याद करना है। याद कर लो फटाफट अभी। आठ नौ तीन छह, आठ नौ तीन छह, ठीक है, याद हो गया ना? बिल्कुल। तो बस इतना ही याद करना है। सॉरी सात सात आठ होगा ना, सात आठ, सॉरी सॉरी गड़बड़ कर दी ना, रुकिएगा थोड़ा सा। आपको याद क्या करना है? याद करना है सात आठ, क्योंकि गिनती याद करना है ना, बस सात आठ तीन छह, तीन का दुगना छह और छह के बाद सात आठ, बस इतना याद करना है आपके लिए। सात आठ तीन छह, सात आठ तीन छह, याद कर लो फटाफट, सात आठ तीन छह, सात आठ तीन छह। तो सात, सात मतलब बारह सौ सत्तानवे।
कब? बारह सौ सत्तानवे, याद हो गया ना, क्योंकि बारह सौ ईस्वी में आया था वो, बारह छब्बीस में थे, सत्तानवे, हाँ बारह सौ नब्बे, बारह सौ नब्बे में ना, बिल्कुल खिलजी वंश आया था। बात करते हैं बारह सौ सत्तानवे, तो सात में नहीं तो लिखा है, तो बारह सौ सत्तानवे लिख देना बस। बारह सौ सत्तानवे ईस्वी में एक लाख मंगोलों ने, कितने? एक लाख। यहां पर कादर का आक्रमण कैसे याद करेंगे कि एक ही लाख आए होंगे? कादर खान जानते हो, एक्टर, अगर वो कहीं जाएगा तो लाखों लोग क्या करेंगे, उसे देखने के लिए आएंगे। तो यहां पर इस प्रकार से याद हो जाएगा कि कादर का आक्रमण, जो कादर ने आक्रमण किया था किस पर? अलाउद्दीन खिलजी के, ठीक है, शासनकाल में भारत पर। तो कितने सैनिक लेके आया था? एक लाख मंगोल सैनिक इसमें भाग लिया था, ठीक है। तो बात करते हैं कादर का आक्रमण बारह सौ सत्तानवे ईस्वी में एक लाख मंगोलों ने कादर के नेतृत्व में भारत पर आक्रमण किया था। कितने? एक लाख। और पंजाब में, पंजाब के मैदान में घुस गए। कहां पर घुसे? देखो पंजाब के मैदान में, ठीक है। मैदान किसका था? कादर कहां घुसे? पंजाब के मैदान में घुस गए। सुल्तान ने उनका मुकाबला करने के लिए उलग खां और जफर खां, यही है नाम, देखो यही नाम रिपीट होंगे। कौन? उलग खां और जफर खां। सबसे पहले कौन आ गए? पहले वाले आ गए दो, उलग खां और जफर खां के नेतृत्व में सेना भेजी जलंधर। अब ये जालंधर जो दे रखा है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जालंधर के समीप युद्ध हुआ। अफगानिस्तान की बात हो रही है यहां पर। अब जालंधर कहां पे है? अफगानिस्तान में। तो जालंधर के समीप युद्ध हुआ। जालंधर नहीं, जालंधर पंजाब में है यार, सॉरी, वो तो आगे दे रखा है ना। नेतृत्व में सेना भेजी, जालंधर के समीप युद्ध हुआ जिसमें मंगोलों को बुरी तरह पराजित किया गया। आराम से हो जाएगा। जालंधर कहां पड़ता है? पंजाब में, है ना, तो पता ही है आपके लिए। और बात करते हैं किस कौन कौन सेनापति थे इसमें भाग लिया था? उलग खां और जफर खां, जो पहले वो जाते हैं, ठीक है। इन्होंने क्या किया? जलंधर के समीप युद्ध युद्ध हुआ जिसमें मंगोलों को बुरी तरह पराजित किया गया। कोई बीस हजार मंगोल युद्ध में मारे गए। कितने? बीस हजार युद्ध मंगोल युद्ध जो मंगोल थे वो युद्ध में मारे गए। बहुत अधिक संख्या में उसके पदाधिकारियों को बंदी बना लिया गया तथा उनका वध कर दिया गया। उन्हें भी क्या कर दिया गया? मार दिया गया। ठीक है, आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट जो आक्रमण करता है वो कौन करता है? क्योंकि हमने पहले कितना डाला है, कौन सी हमने ट्रिक याद की? सात आठ तीन छह, सात आठ तीन छह। उसके बाद कौन आएगा? उसके बाद आ जाएगा सल्दी का आक्रमण। कौन? सल्दी का आक्रमण। पहले सात, अब क्या होगा? आठ, बारह सौ अट्ठानवे, एक वर्ष के बाद। बात करते हैं सल्दी का आक्रमण कब हुआ था? बारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में मंगोलों ने सल्दी के नेतृत्व में फिर भारत पर आक्रमण किया। अलाउद्दीन ने फिर किसे भेजा? जफर खां के लिए। किसे भेजा? सेकंड वाले के लिए। फर्स्ट युद्ध में तो दोनों को भेजा, जीत गए। उसने कहा भाई ऐसा करो, अब तुम जाओ, सेकंड वाले जाओ, ठीक है, अकेले। तो अलाउद्दीन खिलजी ने जफर खां को उसके विरुद्ध कूच करने का आदेश दिया। जफर खां के एक छोटी सी सेना लेकर, कैसी लेकर? छोटी सी सेना लेकर कौन गए थे? जफर खां के साथ मंगोलों को हरा दिया और उनके 2000 सैनिकों को, जिनमें सल्दी तथा उनका भाई, दोनों थे भाई, सल्दी भी था और उनका भाई भी था, भी शामिल थे, बंदी बना लिया गया जफर खां को। इस इस असाधारण सफलता के स्थान स्थान पर उनकी वीरता की प्रशंसा होने लगी, परंतु उलग खां तथा सुल्तान उनकी बड़ी हुई प्रशंसा की प्रतिष्ठा को क्या करने लगे? ईर्ष्या से देखने लगे, है ना, घृणा करने लगे। सॉरी, कहां पहुंच गए, है ना। तो यहां पर हमारा हो जाता है कौन? सल्दी का आक्रमण। सल्दी के आक्रमण में कौन गए थे? जफर खां गए थे, मगर घृणा कौन करने लगे? घृणा करने लगे उलग खां और सुल्तान, जो कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी। उलग और सुल्तान खां जो, जो, जो अलाउद्दीन खिलजी थे, सुल्तान थे वहां के, वो क्या करने लगे? किससे? जफर खां से, है ना, जफर खां से ईर्ष्या मतलब घृणा करने लगे, क्योंकि वह छोटी सी टुकड़ी लेकर 2000 सैनिकों को बंदी बनाया। साथ में कौन था? हल्दी और उसका भाई, हल्दी नहीं सल्दी, सल्दी और उसका भाई था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बार आक्रमण करता है कौन? मंगोल, जिसमें होता है कौन? कुल कुतलुक, कुतलुक ख्वाजा। कौन होते हैं? कुतलुक ख्वाजा होते हैं। ये फिर आक्रमण करता है जो मंगोल होता है कुतलुक ख्वाजा। आप कुतलुक ख्वाजा का आक्रमण देखते हैं, ये आपको याद नहीं रखना है डेट, इसमें पांच दे रखे हैं, पांच ने आक्रमण किया था। आपको जो दे रखा है कुतलुक ख्वाजा दे रखा है, इसमें आपको डेट नहीं लिखनी है। ऐसा करना आप सिर्फ हेडिंग हेडिंग ही याद कर लेना, ठीक है, डेट लिखने की कोई जरूरत नहीं है। और तीनों के नाम याद कर लेना। पहली बार में आक्रमण किसने किया? दोनों ने। उसके बाद कौन आया? ओनली कौन आया यहां पर देखो, देख सकते हो, कहां गए भाई? हाँ, जफर खां आया सेकंड वाले में, ठीक है। अब देखते हैं तीसरा आक्रमण में कौन आता है। बात करते हैं कुतलुक ख्वाजा का आक्रमण। तो सल्दी की पराजय के पश्चात मंगोलों ने भारत पर विजय प्राप्त करने के लिए खूब तैयारी की। कैसे की? तीसरी बार में बहुत सारी तैयारी की, तैयारी की। उसके महान नेता देवा ने इस बार अपने कौन पुत्र को भेजा? देवा ने अपने पुत्र को भेजा जो था बलवान पुत्र था। कौन था? कुतलुक ख्वाजा। कौन था? कुतलुक ख्वाजा। किसका? वह पुत्र था, देवा का पुत्र था, ठीक है। उसने दो लाख सैनिकों सहित, कितने? दो लाख सैनिकों सहित भारत पर आक्रमण करने के लिए भेजा। अलाउद्दीन ने मंगोलों का सामना किया। किसने? अलाउद्दीन ने मंगोलों का सामना किया। दिल्ली के आसपास घमासान युद्ध हुआ। कहां पर? दिल्ली तक आ चुके थे ये, पंजाब से दिल्ली, क्योंकि पहले कौन लड़ रहे हैं? हल्दी कहां लड़ रहे हैं? वो आ, कादर कहां लड़ रहे हैं? कादर लड़े पंजाब, अब ये कहां तक आ गए? दिल्ली तक आ गए, सेना का हो गई, ज्यादा हो गई। तो दो लाख सैनिकों सहित भारत पर आक्रमण करने के लिए भेजा। अलाउद्दीन ने मंगोलों का समापन, मंगोलों का सामना किया। दिल्ली के आसपास घमासान युद्ध हुआ, फिर देखा है, जिसमें सुल्तान ने तथा कौन गया था? जफर खां गया था, जो सेकंड वाले में गया था वही यहां पर भी आया है। ठीक है, जफर खां ने अद्भुत वीरता का परिचय दिया। अंत में मंगोलों की पराजय, सॉरी मंगोलों की, हाँ मंगोलों को पराजित होकर भाग जाना पड़ा। मंगोलों को यहां पर भी कर दिया गया, हरा दिया गया, परंतु जफर खां युद्ध में मारा गया। जफर खां का क्या हुआ? अंत हो गया यहां पर, जिससे कौन करने लगे थे? जिससे उलग खां और सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी नफरत करने लगे थे। वो कहां मारा गया? वो मारा गया दिल्ली के समीप कौन से युद्ध में? कुतलुग ख्वाजा के युद्ध में मारा गया। विजय भी किसकी हुई? विजय हुई अलाउद्दीन खिलजी की। उसके बाद युद्ध होता है कौन सा? वह मंगोल आक्रमण करते हैं, तरगी तथा अलीबेग का आक्रमण होता है। यहां पर कौन करते हैं? तरगी तथा अलीबेग का आक्रमण देखने को मिलता है। ठीक है, ये भी कौन थे? मंगोल थे। बात करते हैं, हमने कौन सी ट्रिक याद की थी? सात आठ तीन छह। तो यहां पर क्या देखने को मिल रहा है? बारह सौ से तीन सौ जाएंगे, बारह सौ के आगे जाएंगे कौन? तेरह सौ आ जाएगा। तो तेरह सौ तीन ईस्वी में तरगी ने एक लाख बीस हजार मंगोलों सहित भारत पर आक्रमण कर दिया। कितने? एक लाख बीस हजार मंगोलों सहित भारत पर आक्रमण कर दिया। लगभग दो मास तक वह सीमांत प्रदेशों में से आगे दिल्ली की ओर बढ़ने का प्रयत्न करता रहा। कितने? दो मास, दो महीनों तक। दो महीनों तक वह सीमांत प्रदेश में आगे दिल्ली की ओर बढ़ने का प्रयत्न करता रहा, परंतु जब उसे सफलता की कोई आशा नहीं थी तो वापस चला गया। फिर होता है तेरह सौ पांच ईस्वी में अलबेग के नेतृत्व में मंगोलों ने आक्रमण किया। पहले कौन आए थे? तरगी। तरगी वापस चला गया। दो महीनों तक कहां रहा? पंजाब के, पंजाब के सीमा पर वह टिका रहा और प्रयत्न करता रहा, मगर वहां पर सफलता नहीं मिली। फिर कब? दो वर्ष के बाद उन्नीस तेरह सौ पांच ईस्वी में कौन आया था? अलबेग गया। अलबेग के नेतृत्व में मंगोलों ने आक्रमण किया। तुर्की ने भी, सॉरी तरगी ने भी, तरगी, तरगी ने भी उसका साथ दिया। अलाउद्दीन ने मंगोलों का विद्रोह करके करने के लिए मलिक काफूर, लास्ट में कौन जा रहा है अब? मलिक काफूर जा रहा है चौथे युद्ध में।
मलिक काफूर तथा गाजी तुगलक के नेतृत्व में चालीस हजार सैनिक भेजे। कितने? चालीस चालीस हजार सैनिक भेजे। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। किसके नेतृत्व में? मलिक काफूर और गाजी तुगलक के नेतृत्व में। फिर वो जाता है अमरोहा नामक स्थान पर युद्ध हुआ जिसमें मंगोल पराजित हुए। जब दो लाख सेना को पराजित करा दिया तो यहां तो सिर्फ चालीस ही हजार हैं। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट जो हो जाता है वो हो जाता है कुबैक। कौन? कुबैक तथा इकबाल मंद के आक्रमण। किसके? कुबैक का और इकबाल मंद का यहां पर आक्रमण देखने वाले हैं। तो बात करते हैं तेरह सौ छह ईस्वी में मंगोलों ने कुबैक तथा इकबाल बंद के नेतृत्व में फिर आक्रमण किए, परंतु गाजी तुगलक ने रावी नदी के किनारे उसे हरा दिया। कहां पर? रावी नदी के किनारे कुबैक को तथा एक, इकबाल मंद को किसने हराया? गाजी तुगलक ने हरा दिया। कहा जाता है कि 50 से 60 हजार मंगोलों में से केवल कितने? तीन या चार जीवित रहे थे। तत्पश्चात कितने भाई थे? चालीस से पचास हजार मंगोलों ने युद्ध किया था, मगर जीवित कितने रहे? सिर्फ तीन से चार जीवित रह सके। तत्पश्चात दीपालपुर में, दीपालपुर के सूबेदार गाजी तुगलक ने काबुल, गजनी और कंधार, कहां? काबुल, गजनी और कंधार, तीनों के तीनों कहां पढ़ते हैं? अफगानिस्तान में पढ़ते हैं। ठीक है, काबुल भी अफगानिस्तान में है, गजनी भी अफगानिस्तान में है और कंधार भी अफगानिस्तान में है। काबुल, गजनी और कंधार आदि मंगोलों के प्रदेशों पर आक्रमण करने आरंभ कर दिए। पहले आक्रमण नहीं करते थे, मगर जब मंगोलों मंगोल नहीं माने, ठीक है, बार बार आक्रमण कर रहे थे, फिर किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने भी आक्रमण करना स्टार्ट कर दिया, जिसमें कौन शामिल थे? गाजी तुगलक। कौन थे? गाजी जो तुगलक था उसने काबुल, गजनी, कांधार आदि मुगलों के मुगलों के प्रदेशों पर आक्रमण करने प्रारंभ कर दिए और उनकी शक्ति को नष्ट कर दिया। तो इस प्रकार से मंगोलों को भगाया था। फिर हो जाता है अपना अलाउद्दीन ने मंगोलों के आक्रमणों से साम्राज्य की रक्षा करने के लिए बलबन की भांति कार्य किए थे, जैसे कि बलबन ने तुगलक वंश में किए थे। तो बात करते हैं, उसने एक शक्तिशाली सेना का निर्माण किया उत्तर पश्चिम की सीमांत प्रदेशों में। आगे कहां दे रखा है भाई? है, ठीक है, सीमांत प्रदेशों में पुराने किलों को मरम्मत करवाई, जिस प्रकार से बलबन ने करवाई थी, कई नए किले बनवाए थे। गाजी तुगलक जैसे योग्य तथा शक्तिशाली सरदारों को सीमा प्रांत का सूबेदार नियुक्त किया था। जो सीमाएं होती हैं उनकी रक्षा करने के लिए सीमा प्रांत सूबेदार नियुक्त किया था। किसके लिए? गाजी तुगलक के लिए। ठीक है, और भी हो जाते हैं तीन, आपको पता ही है, और बहुत सारे सैनिक थे, आदि सैनिक ले रखा है। ठीक है, तो बात करते हैं मंगोल नीति का महत्व। मंगोल नीति का महत्व क्या था, तो बात करते हैं यहाँ पर। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आराम से देख लेते हैं इसको भी। हमें पांच युद्ध याद करना है, पांचों के नाम युद्ध करना है। ठीक है, जो हेडिंग थी उनको याद करना ही करना है, क्योंकि क्वेश्चन यहां से बनेगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट होता है अलाउद्दीन खिलजी, ध्यान रखना खिलजी वंश के अंतर्गत, क्योंकि खिलजी वंश का जो सुल्तान था, सबसे पावरफुल सुल्तान से कहते हैं, जिन्हें दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान बना था, वह था अलाउद्दीन खिलजी। इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये। तो बात करते हैं मंगोल नीति का महत्व। तो अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति अति महत्वपूर्ण सिद्ध हुई। इस नीति के समाज इस सॉरी इस नीति के साम्राज्य पर तथा प्रशासन प्रबंध पर अनेक प्रभाव पड़े। मंगोल कौन कौन से प्रभाव पड़े अभी देख सकते हो यहां पर। तो अलाउद्दीन खिलजी को मंगोल नीति अति महत्वपूर्ण सिद्ध हुई। इस नीति के साम्राज्य पर तथा प्रशासन प्रबंध पर अनेक प्रभाव पड़े। कौन कौन से पड़े थे देख सकते हो। पहला प्रभाव हो जाता है कि मंगोलों के आक्रमणों के कारण सुल्तान ने कितने पौने पांच लाख मतलब चार लाख पचहत्तर हजार घुड़सवारों की एक शक्तिशाली सेना तैयार की। इसी सेना के कारण वह उत्तरी भारत, दक्षिणी भारत के कई प्रदेशों पर विजय प्राप्त कर सका। कितनी सेना तैयार की? चार लाख पचहत्तर हजार घुड़सवारों को तैयार किया था। आगे बढ़ते हैं, जो दूसरी अपनी हो जाती है, जो प्रभाव पड़ता है वो हो जाता है दूसरा, ठीक है, जो हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी ने विशाल होगा यहां पर, ठीक है, विशाल, विशाल नहीं होगा। अलाउद्दीन खिलजी ने विशाल सेना के खर्च को पूरा करने के लिए उपज का कितना, एक बटा दो भाग भूमि कर के रूप में सेना को देना आरंभ कर दिया। एक ये हो जाता है कि सेना के जो भरण पोषण होता रहे। तीसरा प्रभाव पड़ जाता है वो जाता है सुल्तान ने वस्तुओं की दाम नियत कर दिए तथा अन्य आर्थिक सुधार किए ताकि सैनिक कम वेतन होते हुए भी अच्छी तरह जीवन यापन कर सके, ठीक है। और जो चौथा प्रभाव हो जाता है वह हो जाता है मंगोलों के आक्रमणों के कारण सुल्तान प्रथा का जो सुल्तान प्रजा हो जाएगी, ठीक है, सुल्तान प्रजा की भलाई की ओर अधिक ध्यान ना दे सका, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी के समय में जो मुगल थे वो बहुत ही बड़ी सेना के अनुसार क्या करते थे, युद्ध करते थे, और हमारी सेना में बहुत सारी प्रॉब्लम, क्योंकि सेना जब सेना लड़ती है तो बहुत सारी प्रॉब्लमें होती हैं, धन खर्च भी होता है, ठीक है, तो वही यहाँ पर देखने को मिला था। इसलिए जो सुल्तान था, जो अलाउद्दीन खिलजी था, वह प्रजा की भलाई की ओर अधिक ध्यान ना दे सका। पांचवा जो हो जाता है प्रभाव वह हो जाता है मंगोलों को पराजित करने से सुल्तान की स्थिति बहुत दृढ़ हो गई, क्योंकि मंगोलों को जब पराजित कर दिया, इतनी बड़ी सेनाओं को पराजित कर दिया, तो उसकी शक्ति कैसी हो गई, बहुत दृढ़ हो गई।
और उसकी प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई, उसकी जो प्रतिष्ठा होती है उसमें भी वृद्धि हुई। तो इस प्रकार से क्वेश्चन जो हमारा हो जाता है फाइव, वो हो जाता है भाई समाप्त। ठीक है, तो यहां पर बहुत ही अच्छे प्रकार से हमने इसे देखा क्वेश्चन नंबर फाइव को, जो क्या हो जाता है, जो अपना हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी की मंगोल नीति पर टिप्पणी। ठीक है, क्वेश्चन बहुत अच्छा है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये खिलजी वंश का प्रथा, खिलजी वंश का शासक था जो बहुत ही पावरफुल हो जाता है, एक प्रकार से कह सकते हैं। ठीक है, खिलजी वंश में सबसे ज्यादा भूमिका किसकी देखने को मिलती है? अलाउद्दीन खिलजी की देखने को मिलती है, जिसके बारे में बहुत सारे पॉइंट्स अभी हम पढ़ने वाले हैं। तो जो फाइव क्वेश्चन है वो तो समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ फिर मिलेंगे। ठीक है, तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।